हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। हमारी आज की कहानी का नाम है सम्बन्ध। रूपा को समझ आ गया कि अब उसको क्या करना है। आठ महीने हो गए थे रूपा और अविरल की शादी को। जब से रिश्ता हुआ था हर बात पर उसकी सास का यही फरमान रहता, हमारे यहाँ जो भी लेना देना होता है वो पूरे परिवार के लिए होता है। रूपा के पिता हर शगुन पर रूपा की ससुराल के हिसाब से सदस्य के लिए उनकी पसंद के कपड़े दिलवाते, क्योंकि एक बार अपनी पसंद के दिए तो सबने कह दिया कैसे कपड़े हैं, हम नहीं पहनते ऐसे कपड़े। इसके अलावा सगाई पर भी अविरल के लिए जैसी घड़ी और सोने की चैन खरीदी गई, बिल्कुल वैसी ही उसके दोनों भाइयों के लिए भी मंगाई गई। रूपा अपने पापा से कहती तो वो भी उसे चुप कर देते। शादी तक तो ठीक था। शादी के बाद रूपा अपने घर पगफेरे के लिए गई तो उसके पिता ने विदाई में रूपा, अविरल और समधी समधन के लिए कपड़े, साथ में फल, मिठाई और भी बहुत सारा सामान भेजा। रूपा को आते ही सुनना पड़ा, घर में सबके कपड़े होने चाहिए थे। रूपा ने कहा, पापा ने सबके लिए रुपये भेजे हैं और सबके शगुन के लिफाफे उनके हाथ पर रख दिए। हूँ, एक हजार रुपये में कौन से कपड़े आते हैं। मम्मी जी, पापा ने अपनी हैसियत से दिया है। शादी के बाद पहला त्योहार वट सावित्री का आया तो रूपा के पिता ने रूपा, अविरल और समधी समधन के लिए कपड़े भेजे। उसके अलावा फल, मिठाई और भी बहुत सारा सामान भेजा। लेकिन सासू माँ ने इतने पर भी मुंह बना लिया कि रूपा के दोनों जेठ जेठानियों और उनके बच्चों के कपड़े नहीं भेजे। रूपा के पिता ने कहा, बहन जी, हर छोटे बड़े त्योहार पर सबके कपड़े देना मुश्किल है और हर बार सोने की चीज़ देना भी मुनासिब नहीं। शादी में मैंने आपकी हर मांग पूरी की है, अब मैं उतना ही कर सकता हूँ जितना ज़रूरी हो। आपके मान सम्मान में कोई कमी नहीं। रूपा अपने पिता की मजबूरी समझ रही थी। उसकी आंखों से आंसू बह रहे थे, लेकिन उसके पिता ने उसे चुप रहने को इशारा किया। उसके पिता के जाने के बाद सासू माँ ने कह दिया, ऐसे हमारे यहाँ कुछ देने की ज़रूरत नहीं है, देना है तो सबको दो वरना मत दो। अब हमारे लिए उपहार आए और हमारे बच्चे खाली हाथ देखते रहें, ये अच्छा लगता है क्या? रूपा को समझ आ गया था कि अब उसे क्या करना है। कुछ दिन बाद तीज का त्योहार आया। रूपा के पिता उसका सिंधारा भेजने की तैयारी कर रहे थे। रूपा ने अपनी माँ को फ़ोन किया, मम्मी, सबके कपड़े भेजने की कोई ज़रूरत नहीं है, केवल मेरे और अविरल के कपड़े भेजना और जो फल मिठाई आपको देना है उतना ही देना, ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं। लेकिन बेटा, उसकी मम्मी ने कहा, नहीं मम्मी, अब तक आप लोगों ने अपने मन का किया, अब मैं पापा का और ज़्यादा अपमान सहन नहीं कर सकती। सासू माँ ने जब सिंधारे का सामान देखा तो केवल अविरल और रूपा के कपड़े देखकर भड़क गईं। बहू, ये सब क्या है, हमारी इतनी बेइज्जती, अब से तुम्हारे मायके वालों से कोई संबंध नहीं रखा जाएगा और तुम दोनों भी ये कपड़े नहीं पहनोगे। मम्मी जी, इतना गुस्सा होने की ज़रूरत नहीं है, आपने ही पिछली बार कहा था कि अगर सबके कपड़े नहीं दे सकते तो हमारे भी ना दें, हम नहीं पहनेंगे।
इसलिए मैंने मम्मी को फ़ोन करके मना कर दिया था कि आपके लिए भी कपड़े ना भेजें। और रही मेरे मायके से संबंध की बात, तो मैं अपने मायके से संबंध नहीं तोड़ सकती। अगर आपको उनसे मतलब नहीं रखना तो मत रखें, लेकिन फिर मेरा भी इस घर से मतलब खत्म हो जाएगा। और मैं और अविरल मम्मी पापा के दिए कपड़े क्यों ना पहने? उन्होंने अपना आशीर्वाद शगुन के तौर पर भेजा है। मम्मी जी, मायके से शगुन आया यही बहुत है, उसमें कमी ना निकाले तो ही अच्छा है। रूपा की बात सुनकर सासू माँ से आगे कुछ बोलते ना बना। अब तो दोनों जेठानियों ने भी कह दिया कि वो भी अपने मायके से केवल शगुन मंगाएंगी। मायके से शगुन आया यही बहुत है, ज़्यादा दिखावा करने का भी कोई फ़ायदा नहीं है। सासू माँ सोच रही थी, वो अपनी सारी बहुओं पर लगाम रखने की सोच रही थी, लेकिन ये तो कहानी में ट्विस्ट आ गया और मेरी सारी प्लानिंग पर पानी फिर गया। दोनों बहुएं भी हाथ से निकल गईं। आशा करती हूँ दोस्तों आपको हमारी कहानी ज़रूर अच्छी लगी होगी। धन्यवाद।